एक महा अनुष्ठान का आयोजन सूर्य ग्रहण जैसे दिव्य समय पर आपके गाजियाबाद में हम करने जा रहे हैं, जिसके लिए हम आप लोगों को आमंत्रित करते हैं वर्चुअली। अब ये वर्चुअली आमंत्रण क्या है? जी हाँ, आपको सशरीर आने की आवश्यकता नहीं है। आप YouTube के माध्यम से और टेलीफोनिक संकल्प के माध्यम से इस महाअनुष्ठान का हिस्सा बन सकते हैं। आपकी कुंडली के सूर्य को हर प्रकार से बैलेंस करने के लिए, खास तौर पे पढ़ने वाले बच्चों के लिए या जो सेलिब्रिटीज हैं, जो एक्टर हैं, एक्ट्रेसेस हैं, डांसर्स हैं, सिंगर्स, जो पब्लिक डोमेन में आने वाले हैं, जिनके लिए सूर्य प्राण होता है, उसे बैलेंस करने के लिए हमारे इस कार्यक्रम में आप सम्मिलित होइए, जरूर सम्मिलित होइए। प्रार्थना है, आप देखेंगे कुछ न कुछ बदलाव हम ला के रहेंगे। 22 से 26 दिसंबर, समय कम है, दिए गए नंबर पर आप कॉल करें, व्हाट्सएप करें, मैसेज करें। Thank you so much, नमस्कार। हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलें।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है। देख रहे हैं ज्योतिष जरा हटके आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend Santosh Santoshi. और कुछ जानकारियां ऐसी होती हैं जो आपके लिए बहुत नई लगेंगी, बहुत यूनिक लगेंगी, बहुत हट कर लगेंगी, डिफरेंट। लेकिन चूंकि इस कार्यक्रम का जो मूल है वो है तार्किक तथ्य, जो आपको समझ में आए, जो आपको समझ में आए कि हाँ Santosh Santoshi जी का बोला लग रहा है, समझ में आ रहा है। आज हम आपको दही का प्रयोग बताएंगे। दही के साथ पहले ग्रहों का कनेक्शन देखिएगा और फिर प्रयोग के तथ्य को समझने की कोशिश करिएगा। दही की जो तासीर है, जो तत्व है, वो है शीतलता। शीतलता अर्थात सूर्य की हानि। सूर्य हटा तो भाई सूर्य तो गर्म है ना। शीतल शब्द जहां आया वहां सूर्य का रोल खत्म, उस पॉइंट पर सूर्य का रोल बुरी तरह नील, क्योंकि सूर्य की जो तासीर है वो गर्म है।
तो दही का संबंध तात्कालिक रूप से शनि से हो गया। बोलो सियावर रामचंद्र की जय। शनि दही का मूल तात्विक कारक हो गया, तत्व के कारण कारक हो गया। खट्टापन, दही का एक और गुण है खट्टापन, माने आ गया बुध, मतलब बुध आ गया। और सफेद होने के कारण और इसके अंदर घी जैसे एक और तत्व के छुपे होने के कारण इसके अंदर शुक्र का भी वास हुआ। अब शनि मूल हो गया, तात्विक गुण, बुध खट्टापन, शुक्र सफेद और पुष्टिदाता। दही का प्रयोग कई प्रकार से सौंदर्य प्रसाधनों के रूप में भी आप लोगों को पता ही है, लगाते हैं चेहरे वेहरे पे क्या कैसे करके। अब इस दही से जीवन के किस भाग को कितना ऊपर नीचे किया जा सकता है, एक विलक्षण प्रयोग चंद सेकंड का। क्या करना होगा, किसी चांदी के पात्र में, बर्तन में, चांदी के सिक्के पे रख लें, कोई दिक्कत नहीं है। एक दो बूंद दही रख लीजिएगा, उल्टे हाथ में रख लीजिए चांदी का कोई सिक्का, उस पर दो बूंद दही, और दाहिने हाथ के अंगूठे से छूना है और माथे पे लगा लेना है, फिर छूना है, फिर माथे पे लगा लेना है, सेवन टाइम बस। सिक्का धुल के रख दीजिए। <coughs> फायदा क्या होगा? अगर किसी के अंदर बहुत ज्यादा गुस्सा है, धीरे धीरे कम होने लगेगा। पहला फायदा हुआ। दूसरी चीज, घर के अंदर लग्जरियस चीजों की कमी है, बहुत गलत स्मेल आती है, महसूस होता है, फायदा होगा।
अगर किसी के घर में बच्चे बहुत ज्यादा चोटिल होते होंगे, जिनको चोट लगती होगी, फायदा होगा। क्या चाहिए? करना कब है? सुबह नहाने के बाद। कब तक करना है? हफ्ता दस दिन कर दीजिए। कब शुरू कर सकते हैं? अब कर लीजिए, नहा लीजिए एक बार बस। आप देख लीजिएगा अपनी क्षमता, पता चला नहाने चल दिए भी बीमार पड़ जाए तो आचार्य जी की वजह से बीमार पड़ गए। तत्क्षण आपको इसका लाभ दिखेगा। बहुत ठहरा हुआ मस्तिष्क बना देगा। विलक्षण प्रयोग है ये, कहीं आपको सुनने को और पढ़ने को नहीं मिलेगा। अब आज हमने बोल दिया है तो हो सकता है दो चार जगह मिल जाए। तो पूरी तरह मौलिक है, मेरे द्वारा बनाया हुआ है। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी कर सकते हैं, कह सकते हैं, लेकिन ठीक है यार, मुझे क्रेडिट देकर अगर करेंगे तो आपको फलेगा, नहीं क्रेडिट दे के चुरा लेंगे तो फिर कहाँ फलेगा, कुछ नहीं होगा। बहुत आभार आप लोगों का। और सात आठ नौ को इंदौर में हम आ रहे हैं, इंदौर मिलने वाले तैयार रहें। और छब्बीस तारीख से छब-, सत्ताईस से छब्बीस तक तो हवन होगा सूर्य ग्रहण वाला, सत्ताईस से आप हमसे टांडा अंबेडकर नगर मिल सकते हैं, तो वहाँ पे भी अपॉइंटमेंट चल रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। Thank you so much. Keep smiling, keep rocking. नमस्कार।